नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, अभी रिसेंट आप देखो तो बैंक ऑफ बरोड़ा का एक मैसेज आ रहा है। आप स्क्रीन पे देख सकते हो, इस टाइप का मैसेज आया होगा आपको। इसमें लिखा है nomination रजिस्टर। अगर आप नॉमिनी रजिस्टर नहीं है आपके अकाउंट में तो आज ही आपका नॉमिनी रजिस्टर करवा दीजिए। नॉमिनी रजिस्ट्रेशन के क्या क्या फ़ायदे हैं? अगर आपके घर में कोई ऐसा केस बन जाता है, भगवान नहीं करे किसी की डेथ हो जाती है, तो उस केस में आपको अकाउंट क्लोज करवाने के लिए काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। जैसे आपको अगर नॉमिनी रजिस्ट्रेशन नहीं है तो उसमें आपको पेटीनामा बनवाना पड़ेगा, यानी कि फ्रे उसमें फ्रैंकिंग वगैरह या फिर स्टैम्प पेपर यूज़ करना पड़ेगा, उसमें आपको वकील की हेल्प लेनी पड़ेगी। ऐसे मतलब एक ऐसे एक आपको थोड़ी बहुत दिक्कत होने वाली है अकाउंट क्लोज करवाने के लिए, आपको टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। अगर वही केस में अगर आपने नॉमिनी अपॉइंट कर दिया है तो काफ़ी काफ़ी सिंपल और एकदम इजी प्रोसेस है। तो आज ही आपके अकाउंट में नॉमिनी ऐड करवा दीजिए। आपके अकाउंट अगर फिक्स डिपॉजिट है तो उसमें ऐड करवा दीजिए। सेविंग अकाउंट है, करंट अकाउंट है, पीपीएफ अकाउंट है, कोई भी अकाउंट है उसके अंदर आप जस्ट सिंपल एक फॉर्म भरना है, कोई लंबा चौड़ा प्रोसेस नहीं है। अगर आपका सेविंग अकाउंट है और आप B O B M connect plus use करते हो तो आप अपने मोबाइल से भी नॉमिनी ऐड करवा सकते हो। अगर आपको जब भी उसको मानो कि दो तीन साल बाद अगर चेंज करवाना है, किसी को वाइफ या फादर को रखना है, सन को रखना है, कोई भी चेंज भी करवाना है तो करवा सकते हैं। ये अकाउंट क्लोजिंग के टाइम पे आपको दिक्कत नहीं रहेगी। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
दोस्तों आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे only for bank of Baroda related useful video आपको मिलती रहे।
यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ब्रांच से फॉर्म कलेक्ट कर लिया है। फॉर्म में क्या क्या भरना है मैं आपको दिखा देता हूँ। फॉर्म डी ए वन करके होगा nomination के लिए फॉर्म। इसमें पहले तो आई वी जो यहाँ पे लिखा है, यहाँ आपका नाम मतलब अकाउंट होल्डर का नाम आएगा इधर। फिर यहाँ पे जो भी आपको नॉमिनी अपॉइंट करना है, आपके फादर है, डॉटर है, वाइफ है, जिसका भी, उसका रिलेटेड है सब में डिटेल आएगा। फर्स्ट वाला कॉलम कॉलम है नेचर ऑफ डिपॉजिट, यहाँ पे सेविंग करंट जो भी है, अकाउंट नंबर, यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर लिख देना है। जो भी आप नॉमिनी अपॉइंट कर रहे हो उसका नाम इधर आएगा। फिर उसका एड्रेस मैंने शॉर्ट में लिखा है, आप अच्छे से एड्रेस लिख देना यहाँ पे। फिर नेचर रिलेशनशिप मतलब आपका क्या रिलेशन है, फादर मदर जो भी है, यहाँ पे रिलेशन लिख देना है। फिर यहाँ पे एज लिख देना है उसकी। फिर उसके बाद सिंपल कुछ नहीं करना है, यहाँ पे नीचे आ डिपॉजिटर सिग्नेचर, यहाँ पे आपको साइन करके ये फॉर्म सबमिट करवा देना है। काफ़ी सिंपल और इजी प्रोसेस है। ये आप सेविंग अकाउंट है, करंट अकाउंट, सभी के लिए यही फॉर्म है। ये फॉर्म फिलअप करके आप दे सकते हो ब्रांच में, तो आपके नॉमिनी अपॉइंट हो जाएंगे। अगर आप बैंक ऑफ बरोड़ा का एम कनेक्ट प्लस यूज़ कर रहे हो तो उसमें आप रिक्वेस्ट सर्विस में जाओगे तो उसमें लास्ट में ऑप्शन है नॉमिनी रजिस्ट्रेशन, उसके द्वारा भी आप कर सकते हो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, वो भी काफ़ी सिंपल है। दोस्तों आज का ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।